Hey guys what's up, I hope you are doing well. So काफ़ी अच्छा चल रहा होगा। तो बहुत सारे बच्चे मेरे को पूछते हैं कि सर मुझे क्या करना है, मेडिकल फील्ड में जाना है, बट मैंने प्लस टू किससे कर लिया, आर्ट्स से कर लिया, तो 12th Arts ke baad मैं कौन से मेडिकल फील्ड में जा सकता हूँ, Nursing फील्ड में अगर बात करेंगे तो ठीक है। देखिए Nursing फील्ड में आपके पास 12th art के पास दो, 12th Arts ke baad दो कोर्सेज का करने का स्कोप रहता है, बट स्टार्टअप करना पड़ेगा एक कोर्स से। Nursing के तीन कोर्सेज मेजरली होते हैं जो प्लस टू के बाद आप कर सकते हो। सबसे बढ़िया होता है बीएससी Nursing, वो आप प्लस टू साइंस के बाद कर सकते हैं। मतलब साइंस में क्या चाहिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। अगर सबसे बढ़िया कॉलेज बोलोगे एम्स से है, उसके लिए आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होगा, उसमें सैलरी अच्छा मिलता है, आफ्टर कंप्लीटिंग काफ़ी अच्छे अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलते हैं। बीएससी Nursing कितने होते हैं, चार साल का कोर्स होता है, लेकिन उसके बारे में बात करें फ़ायदा क्या है, अगर आप आर्ट्स से करेंगे तो आपको पता होना, मतलब इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए आर्ट्स के बाद क्या ऑप्शन होगा, ये आप सोच रहे होंगे। एक्चुअली ऐसे वीडियोस बहुत सारे बच्चे देखते हैं टेंथ क्लास के बाद, इसलिए मैं थोड़ा सा हर वीडियो में ओवरव्यू देता हूँ नॉलेज। इससे क्या होता है, उनको गाइडेंस मिलता है प्रॉपर, वन साइड इंफॉर्मेशन नहीं मिलता है। मेरे वीडियोस का मतलब होता है आपको ओवरऑल नॉलेज मिले, किसी फील्ड में जा रहे हैं तो इसके इर्द गिर्द और अच्छा क्या फील्ड हो सकता है उसके बारे में। अदरवाइज़ क्या होगा, आप सिर्फ एक चीज़ के बारे में पता होगा तो आप पाँच साल बाद बोलेंगे अरे यार काश उसने, काश उसने मेरे को बता दिया होता कि इसके बाद ये करने से वो होता है, तो मैं वो कर लेता, फालतू इस चक्कर में फंसा हूँ। कई इससे मेरे को बोल चुके हैं ऑलरेडी, मेरे से उन्होंने गाइडेंस नहीं लिया, पर वो बोलते हैं काश हमें पता था तो ये करते हैं, हम फालतू उस चक्कर में पड़े और अपना लाइफ ख़राब कर लिया हमने। Are you getting me, समझ पा रहे हैं आप? सो अगर बात करेंगे हम ANM और GNM की बात करेंगे, ये दो कोर्सेस हैं जिनको आप कर सकते हैं आफ्टर 12th class arts से, बट इंग्लिश आपके पास मैंडेटरी होना चाहिए। पहले लोग ANM करते हैं फिर GNM करते हैं। अगर ड्यूरेशन कोर्स की बात करेंगे तो ANM दो साल का होता है, GNM कितना का होता है, साढ़े तीन साल का होता है। अगर हम बात करेंगे एडमिशन का तो डेफिनेटली एंट्रेंस एग्ज़ाम भी होता है, प्राइवेट कॉलेज में आप डायरेक्टली एडमिशन भी ले सकते हैं। ANM की फुल फॉर्म की बात करेंगे तो क्या होता है, ऑक्सिलरी Nursing मिडवाइफरी। और GNM की बात करेंगे तो क्या होता है आपका जनरल Nursing आपका कोर्स होता है, तो उसमें जनरल Nursing एंड मिडवाइफरी की मिडवाइफरी बोलते हैं उसको, midwifery M I D W I F E R Y, midwifery बोलते हैं, फुल फॉर्म उसका है। अगर हम बात करेंगे कोर्सेज से करिकुलम का तो देखिए साढ़े तीन साल का कोर्स नहीं होता है GNM, तीन साल का कोर्स होता है, followed six months mandatory internship होता है।
तो ऑब्वियसली GNM इतना ड्यूरेशन ज़्यादा कोर्स है, ANM से डेफिनेटली उसमें ज़्यादा स्कोप तो होगा, ज़्यादा सैलरी भी है, ये सच बात है। GNM करने के लिए ANM आपका कंप्लीट होना चाहिए, कहीं कहीं तीन साल का एक्सपीरियंस मानते हैं, फिर आप GNM कर सकते हैं। अगर आप बोल रहे हैं सर ANM GNM मैं कर लिया, क्या मैं उसके बाद बीएससी Nursing कर सकता हूँ? जी हाँ, आप कर सकते हैं। GNM के आप बाद आप बीएससी Nursing में एलिजिबल होने, मतलब करने के लिए एलिजिबल हो जाते हो। बहुत सी जगह पर मैंने देखा है ये वो वैसा करवा रहे हैं। अगर जनरली बात करें, लोग ANM GNM के बाद ठीक ठाक सैलरी उनको मिल जाता है। अगर सैलरी की बात करेंगे, स्टार्टिंग सैलरी ANM का कम होता है, सस्ता बोल रहा हूँ, दस बारह हज़ार पंद्रह हज़ार होता है, डिपेंड करता है कौन से हॉस्पिटल में आपको जॉब मिल रहा है। और GNM का उससे थोड़ा ज़्यादा होता है, मतलब ट्वेंटी थर्टी परसेंट ज़्यादा होता है। अगर एक हॉस्पिटल में पंद्रह हज़ार ANM को मिल रहा है तो GNM को अठारह उन्नीस हज़ार तक मिल सकता है। बीएससी Nursing को उससे थोड़ा और ज़्यादा मिल जाएगा। बीएससी Nursing और ANM का जो सैलरी का डिफरेंस सेम हॉस्पिटल में डबल के आसपास का होता है। अगर ANM का दस हज़ार है, बीएससी Nursing का बीस हज़ार तक जा सकता है। तो इस तरह कहानी रहता है। बीएससी Nursing थोड़ा सा बोल सकते हो एक एडवांस Nursing का पोजीशन रहता है as compare to ANM. ANM क्या होता है? फंडामेंटल होता है, बेसिक वाले चीज़ें होते हैं ANM में। ओके, सो बाकी अगर बात करेंगे मैं क्या रिकमेंड करता हूँ Nursing कोर्स करने के लिए, not that much, इतना ज़्यादा रिकमेंड नहीं करता हूँ, खास करके ANM GNM करने के लिए। अगर आपके पास बेटर ऑप्शन है तो, because आप आर्ट्स से पढ़े हो इसका मतलब नहीं और ऑप्शन आपके पास नहीं है, ऐसा नहीं है, बहुत ऑप्शन है। मैं क्यों मना करता हूँ ऐसे कोर्सेज करने के लिए? हाँ, अगर आपका पैशन है तो कर सकते हो। ओनली आपको जॉब चाहिए, सैलरी चाहिए, तो भाई ये कोर्सेज इतना रिकमेंड नहीं करता हूँ मैं। क्यों? Because of salary matters a lot. Even after having I asked to top hospital nurse जिनके पास पंद्रह बीस साल तीस साल एक्सपीरियंस है, उनके सैलरी होता है पचास हज़ार के आसपास। हाँ, डेफिनेटली एक फ़ायदा मिलता है, मेडिकल जो प्रॉब्लम कोई भी होता है तो आपको फ्री या फिर बहुत अफोर्डेबल प्राइस में आपको क्या होता है मेडिकल प्रॉब्लम को सॉल्व होता है। लेकिन उसके लिए भाई इंश्योरेंस है, हेल्थ इंश्योरेंस ले सकते हैं आप। सरकारी नौकरी जो बन जाता है ऑटोमेटिकली उसको ओपीडी मिलता है और आईपीडी मिलता है। ओपीडी मतलब आउट पेशेंट डिपार्टमेंट, कोई छोटा मोटा प्रॉब्लम हुआ डॉक्टर मिल जाते हैं, और आईपीडी मतलब क्या होता है आपका एडमिशन लेना पड़ता है हॉस्पिटल में कोई प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। क्यों मैं इतना रिकमेंड नहीं करता हूँ? Salary matters a lot, life में सैलरी काफ़ी मैटर करता है। इस उम्र में आपको मेरा काम है प्रॉपर गाइडेंस देना ताकि आप उस ऊंचाई तक पहुंच सकते हो। बीएस Nursing के सेक्टर से मोस्ट प्रोबेबली आप उस ऊंचाई तक ऊंचाई तक इतने पहुंच नहीं सकते, जो मैंने देखा है, जो मैंने अब तक ऑब्जर्व किया उससे आपसे बता रहा हूँ। अगर आपको टॉप लेवल पर जाना है तो आपको ऐसे कोर्सेज करना पड़ेगा, ऐसे फील करना पड़ेगा जहाँ पर आप अपने हाथ में पावर रख सकते हो कोई चीज़ चेंज करने के लिए, जो Nursing से इतना पॉसिबल नहीं है। हाँ, रोजी रोटी के लिए, जॉब जल्दी लेने के लिए अच्छा फील्ड हो सकता है, बहुत अच्छे पैसे कमाने के लिए ज़रूर मेरे हिसाब से अच्छा फील्ड नहीं है, जो मैंने अब तक ऑब्जर्व किया है उसके बारे में बात कर रहा हूँ।
जितना मेरे पास नॉलेज है इस फील्ड के बारे में उसके बेस पर बता रहा हूँ। तो आपके दिमाग में क्वेश्चन होगा क्या करें। देखो अगर मैं आप मैं ऐसा सोचता हूँ, मैं अगर आपके जगह पर होता, लड़का होता लड़की होती तो क्या करता मैं। तो मैं अगर लड़का लड़की कोई भी होता, मैं अगर आर्ट्स में गया होता तो मैं ज़रूर ट्राई करता ऐसा एक फील्ड चूज़ करने का, एफर्ट डाल के, ताकि मैं दूसरे जो बंदे बोलते हैं ना इस आर्ट्स लेने का चांसेस क्यों होता है, because उसके टेंथ में कम परसेंटेज होते हैं, या फिर उसे घर वाले पढ़ाना नहीं चाहते हैं उसको एक्स वाई जेड रीजन के वजह से, या फिर पैसे की कमी है। तो भाई जैसे सिचुएशन हो, एक बार मेरे पास ऑप्शन होगा, किताब तो मैं खरीद सकता हूँ, सेल्फ स्टडी कर सकता हूँ, यूट्यूब पर वीडियो देख रहा हूँ मतलब दूसरों को वीडियोस भी देख सकता हूँ। तो अगर मेरा फाइनेंशियल कंडीशन बहुत ख़राब होता तो मैं क्या करता, अपने आप को पहले अंडरस्टैंड, खुद को अंडरस्टैंड करता, भाई तेरे पास मौका है लोगों के मुंह को बंद करने का और अपने आप को अच्छे जगह पर ले जाने का, वो है गवर्नमेंट जॉब का प्रिपरेशन। आप बोलेंगे आसान नहीं है, आसान तो कुछ भी नहीं मेरे भाई, सब डिफ़िकल्ट है दुनिया में। खाना भी आसान नहीं है, देख के खाना पड़ता है, नहीं तो कीड़े मकोड़े ईट, ईट, ईट पत्थर अंदर चले जाएंगे शरीर के अंदर, दांत खराब हो जाएगा। बहुत टाइम ऐसे होते हैं ना, हम तो कहते हैं अरे बाल निकल गया खाने में, तो देख के खाना पड़ता है। तो कोई भी चीज़ आसान नहीं है अगर आप सोचोगे ऐसा तो। हर जगह पर पहला स्टेप डिफिकल्ट लगता है, स्लोली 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 क्या होता है, ईजी हो जाता है। तो मैं अगर आपके जगह पर होता, पैसे पैसे नहीं होते, डेफिनेटली ये ट्राई करता, पैसे पैसे होते तब भी ये ट्राई करता, because इसका मार्केट में डिमांड बहुत है। प्लस टू में अगर हैं आप जा सकते हैं। अगर आपको लगता है बहुत ज़्यादा पैसे मुझे कमाना है तो भाई बिजनेस करो, बिजनेस करो टेक्नोलॉजी का यूज़ करके। टेक्नोलॉजी मतलब क्या है भाई, समझ गए होंगे, तो भाई बहुत अच्छे पैसे कमा सकते हो। मेरा इस वीडियो का मतलब था आपको ओवरऑल नॉलेज देना, खाली GNM ANM के बारे में नहीं। ये था मेरा video. Thank you very much watching this video. Like, share, comment, subscribe. God bless you all. Bye bye.